नबाड की ओर से तीन दिवसिय उडान मेले की शुरुआत आज से रिज मैदान पर हो गई है मेले का शुभारम आज शेहरी विकास और नगर नियोजन मंत्री सुरेश भारदवाज ने किया मेले में प्रदेश के सभी जिलों के स्वयम सहता स्मुहों ने अपने उत्पादों के 20 स्टॉल लगाए है करक्यम का उदेश ग्रामिन लगू सूक्षम उद्योगों को बाजार उपलब्ध करवाना है जड़ सकते हैं कि अगर दूपल में प्रदेश बिल्वाज प्राद़ा रहा है क्रुक्ताइब लगाए है ज़्योग्ते है प्रदेश कि अपलगा है को लाई हो बादी का लाई है प्रदेश में आपेश प्रदेश जाए शीछे नहीं तरह्ट पोलस्चराने की है, प्रोलिए कोई दिर्टार्पा की आवाइका की नहीं है, देहि प्रोड़र स्सक्ष्ट पिल्चप्टार्प। शेहरी विकासमंत्री सुरेश भारदवाज ने कहा कि पीम मोदी का लक्ष है वर्ष दो हजार बाइस तक किसानों की आयत दो गुनी करना है मेले में खेतों में उगाए गई फसलों से निर्मित उत्पादों को परदरशित किया गया जिससे उन्हें अच्छे दा मिल सके उन्होंने कहा कि ग्रामीन्ड लोगों को बहतर बाजार उपलब्द करवाने के लिए नाबाड ने बहतर पहल की है और शिंबला के आसपास के खेत्रों से भी जो है सेलफ एल्प गृप्स इस मेले में भाग ले रहे हैं उसके साथ साथ चंबा की पांगी क्षेत्र से लेकर के कुलू इत्यादी सभी जिलों से तो सेलफ हैल्प गृप्स काम करते हैं तुम्हाँ सब को इन्होंने जो है वो आई इस पुरान मेले में जो है वो एक्सपोजर देना ग्रामीन ख्शेत्रों में सानी के साथ जो है वो और कोई काम हो क्यूंकि जो जमीने हैं जमीन ट्रेच नहीं बढ़ नहीं सकती है जितनी है उतनी रहती है पॉपलेशन बढ़ती है परिवार बढ़ते हैं तो उसके जमीन बंट जाती है और छोटे छोटी जो आपके पास जमीन की होल्डिंग रहती है उसके परिवार का जो है वो जारा भी नहीं हो सकता और साथ ही साथ समय जो है वो उस का काम है यह का मुर्गी का काम है यह सब चीज़ें जो है वह बंगाव और चोटी होल्डिंग की कारण जो है इसलिए यह वह अपने ही उस लोकल प्रोडक्ट को जो है रिफाइन करके जो है वह उसकी मार्केटिंग करते हैं उससे जो है वह अपना बहुत अच्छा जो है इंकम में बढ़ोतरी करते हैं यही वह चीज है जिसके लिए मानिय प्रधा जो चीजे करती है उसके कारण ही काया में बहुत रीज़ेथी होती है और इस ख्षेत्र में जो है नवाड जो हमारा लामिय practitioners के जरिये या इसे प्रकार के मेलों को चयो हैं जहां पर ऐसे Composer को जो है वो एक्स्पोजर भी मिलता है और उनके प्रोडक्स की जो है वो बिक्री भी ऐसे स्थानों पर जाती है तो मैं इसके लिए नवाड के सभी अधिकारियों को जो हिमाचल प्रदेश को देखते हैं और इनके चीफ जनल मेनेजर जो आए हैं उन सभी को बहुत-बहुत भी है तो इसलिए यहां पर इन्होंने इस मेलेक आयोजन किया और साथ लगते जो शेत्र हैं जैसे रजाना है नंदपूर है जायरी है कंडा घाट है मशोब्रा है जिनका शायद कई बार हम को ध्यान में नहीं होता है कि वहां पर कुछ कैसे ग्रुप काम कर रहे हैं उनका जब इस प्रकार के मेलों में एक्सपोजर होता है तो उससे निश्चित रुपते जो है वो लोकर लोगों को भी जानकारी मिलती है और उनका मार्केटिंग जो बेस है वो भी इससे बढ़ सकता है इसके लिए मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और जितने भी य कि नौकरी छोड़ करके आये हैं स्टार्ट अप उन्होंने शुरू किया है और उसमें जो यहां के प्रोडक्स हैं उनका भी जो है वो संग्रैन कर रहे हैं और कुछ चीजें जो लुपत हो रही हैं चीजें कई प्रकार की चाय है और ऐसे चीजें हैं जिसका बहुत सारे का करने के लिए वह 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 वहीं स्वेसायता समूहों का कहना है कि इससे उन्हें अपने उत्पाद को बेचने के लिए बाजार उपलब्द हो रहा है और आए मैं भी बढ़ातरी हो रही है स्वेसायता समूहों को नाबाड के प्रोशान से उन्हें रोजगार प्राप्त हो रहा है वही नीती आयोग से नौकरी छोड़कर अपने उत्पाद तयार करने वाली गौत्मी श्रीवास्तव ने कहा कि उन्हें बहुत दुख होता है जब हिमाचल के उत्पादों को बड़ा बाजार नहीं मिल पाता है इसके बाद ही उन्हें नौकरी छोड़कर सेल्फ हेल्प ग्रूप बनाया ताकि हिमाचल के बने उत्पादों को अंदर राश्ट्रिय बाजार तक पहुंचाया जा सके यह आपको दूब को अगरा मेरा नम इसांडील है और यह विजुर्गों का सेल्फ हेल्प की आजिम से जो की हैं फेज इंडिया त्वारा सथाफित किये गया है यह ग्राम पंचायथ कोड़ के अंदर यह 25 ग्रूप यह बगद ग्राम पंचायथ कोड़ आजन पंचायथ मे कहीं आपने नहीं सुने होंगे मगर यह 25 ग्रूप बने हैं और ग्राम पंचायथ कोड़ के अंदर अचार चटनी मरब्बा वगरा त्यार करने के लिए उसका यूनिट लगाया गया है जैसे आप जानते हैं कि आजकल करोना का समय है और इसके लिए यह जो विशेश जो वह सके तो यह मारी जो है इससे जो अतम निरभर भारत की बात है उसमें बुझूर्गों को रोजगार भी मिला है और वह रोजगार के साथ-साथ जैसे आप जानते हैं कुछ देश के अंदर बुझूर्गों की हालत क्या है वह हम ग्राम पंचायथ कोड़ के अंदर बुझूर अच्छी तरीके से सफाई से बनाएं आगे भी दिमांड आती है आगे जादा होता है हमारे को राके भी दिमांड होती है चंबा चुखल आया है चंबा थी मसूर आल ओब इंडिया में बिक्ति है अज हर इमाचल का हर इस्टेशन मिलती है यह यह लस्तन मेर्च अद्रक की बनती है यह ज़गलग ख़ता लागते है इसको एक जम चार आदमी खा सकते है इसमें काली मिर्चा है और अजवाईन है इससे बुखवी बढ़ती है खाले में स्वाजिस्त है फाइदा होता है सरवाज आता से लेट फारो मिलता है हम छोटे गरेलू दुपाल दा रोगें गरेलू परोटे सारे महिराओं के मेले में चमबा का चुक हिंबुनकर कुलू जागरिती सोलन सहेली सहे सोलन गुरु साहिब शिमला सहीत अन्य स्वयम सहता समूह ने अपने उतपाद प्रदशनी में लगाए हैं यह मेला 14 फरवरी तक चलेगा